दोस्तों ऐसे काफ़ी सारे वीडियोज आपको देखने को मिल जाते होंगे कि किसी भी कॉल रिकॉर्डिंग लाइव कैसे सुने। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी सारे वीडियोज। सो ऐसा पॉसिबल नहीं है तो आपको पता है किसी भी को हम कॉल रिकॉर्डिंग लाइव नहीं सुन सकते, ये साइबर क्राइम टीम वाले ही कर सकते हैं, तो हमारे बस की ये नहीं होती, पहले बात आपको बताना चाहूँगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पे एक जेन्युइन तरीका है जिसकी मदद से आप किसी भी कॉल रिकॉर्डिंग सुन सकते हैं। लेकिन दोस्तों वो तब सुन सकते हैं जब उसकी पूरी बात हो जाएगी, उसके बाद वो कॉल रिकॉर्ड हो जाएगी, उसके बाद अपने मोबाइल फ़ोन पर उसकी कॉल रिकॉर्डिंग सुन सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, एक ऐसा ही सीक्रेट एप्लीकेशन है जिसकी मदद से जो है सामने वाले के मोबाइल फ़ोन पर अगर आप उसे डाउनलोड करते हैं, बाकी मैं आपको बताऊंगा कैसे करना है, क्या करना है। वो वहाँ पे जितनी भी कॉल रिकॉर्ड होंगी दोस्तों, उसके बाद वो आपके जीमेल अकाउंट पे आएंगे, वहाँ पे आपका जीमेल लगा होगा, गूगल ड्राइव पे सेव होंगे। गूगल ड्राइव पे सेव होने के बाद उसे आप सुन सकते हैं, यहाँ तक कि Share भी कर सकते हैं, किसी को भी सुना सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, यही एक तरीका होता है जेन्युइन तरीका जिससे हम किसी की भी कॉल रिकॉर्डिंग सुन सकते हैं। और आज यही तरीका आज की इस वीडियो में आपको मैं बताऊंगा। काफ़ी सारे लोग बोलेंगे फेक है, लेकिन पहले पूरी वीडियो को वॉच कर लेना और जो भी स्टेप यहाँ पे मैं बताऊंगा वो सारे स्टेप आप कंप्लीट कर लेना। उसके बाद दोस्तों आप नीचे आराम से कमेंट कर सकते हैं। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, वीडियो को सीधे स्टार्ट करते हैं और आगे आपको दिखाता हूँ सब कैसे पॉसिबल होगा। तो अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना एंड बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि आने वाले टेक्निकल वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। अपने दोस्तों की, अपनी गर्लफ्रेंड की, जिसके भी आप जो है कॉल रिकॉर्डिंग सुनना चाहते हैं, किससे बात करता है, क्या करता है, उसके लिए दोस्तों आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूर यहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी, जिस एप्लीकेशन को आपको अपने दोस्त के या फिर अपनी गर्लफ्रेंड के मोबाइल फ़ोन पर डाउनलोड करके रखना है। जी हाँ दोस्तों, ध्यान रहे सिर्फ दो मिनट का काम है। इसमें क्या क्या सेटिंग करनी है वो मैं बताऊँगा और इसकी जितनी भी कॉल रिकॉर्डिंग होंगी वो सारा बायोडाटा आपके मोबाइल फ़ोन पर जाएगा और आप उसे कैसे सुनेंगे वो भी आगे वीडियो में बात करते हैं। तो सबसे पहले क्या करते हैं, एप्लीकेशन को ओपन करते हैं। एप्लीकेशन की लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगी। यहाँ से सबसे पहले परमिशन इसमें अलाउ कर दे, जितने भी परमिशन मांगते हैं। थ्री डॉट पे क्लिक करें, सबसे पहले सेटिंग पे आएँ, सेटिंग पे आने के बाद रिकॉर्डिंग पे क्लिक करें और यहाँ से show manual recording notification, show notification, इन दोनों को ऑफ कर दें। अब इससे बेनिफिट बता देता हूँ, इससे क्या बेनिफिट होगा। इससे ये होगा दोस्तों, जैसे ही दोस्तों आपके मोबाइल फ़ोन में या फिर उसके मोबाइल फ़ोन में कोई भी कॉल आती है और वो रिकॉर्ड होती है, कोई भी नोटिफिकेशन नहीं जाएगा, सामने वाले को पता नहीं इस नहीं चल पाएगा कि मेरे मोबाइल फ़ोन पे कॉल रिकॉर्डिंग हो रही है, कुछ भी नोटिफिकेशन नहीं जाएगा और कॉल रिकॉर्ड होते जाएगी। सो, उसके बाद यहाँ पे बैक आते हैं, उसके बाद हमें एक ऑप्शन मिल जाता है सिक्योरिटी का, तो सिक्योरिटी पे हम क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है हमें पासकोड का, तो ये पासकोड लगाना भी ज़रूरी है। अब ज़रूरी क्यों आपको बता देता हूँ, अट्ठासी यहाँ पे मैं देख सकते हैं, यहाँ पे लगा देता हूँ, ये देख सकते हैं मैंने लगा दिया। अब इस एप्लीकेशन को मेरी परमिशन के बिना कोई भी नहीं ओपन कर पाएगा और साथ में ओपन तो नहीं कर पाएगा, बट दोस्तों यहाँ पे जो भी ट्रू कॉलर में मैं सॉरी यहाँ पे जितनी भी कॉल रिकॉर्डिंग होगी वो सारी कॉल रिकॉर्डिंग कोई भी नहीं ले सकता, ना ही Share कर सकता बिना परमिशन के, ना सुन सकता है। सो उसके बाद यहाँ से बैक आते हैं। अब बात आती है कि कॉल रिकॉर्डिंग भी हो जाएगी, सामने वाले को पता भी नहीं चलेगा, तो हमें कैसे मिलेगी उसकी कॉल रिकॉर्डिंग अपने मोबाइल फ़ोन में। तो इसके लिए सेटिंग पे हम फिर क्लिक करेंगे और लास्ट में अब देखने को मिलता है गूगल ड्राइव।
गूगल ड्राइव पे हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पे हमें देखने को मिलता है गूगल ड्राइव अकाउंट। इस पर हम क्लिक करेंगे, जैसे ही क्लिक करेंगे देख सकते हैं कनेक्ट अकाउंट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर हम जो है टच करेंगे। जैसे टच करते हैं यहाँ पे देख सकते हैं हमारे मोबाइल फ़ोन पे जितने भी जीमेल अकाउंट हैं वो सारे ही जीमेल अकाउंट यहाँ पे आ चुके हैं। अब आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करना है और कोई भी जीमेल सेलेक्ट करना है उस पर ओके कर देना है। तो जैसे ही जीमेल सेलेक्ट करेंगे देख सकते हैं allow record my calls calls to access your contact, allow यहाँ से कर दें इसे और कनेक्ट हो चुका है अकाउंट। देख सकते हैं यहाँ पे आप।
सो, दोस्तों यहाँ पे मैंने आपको बता दिया किसी भी, भी कॉल रिकॉर्डिंग आप अपने मोबाइल फ़ोन पे कैसे सुन सकते हैं। लाइव प्रूफ मैंने आपको दिखा भी दिया। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट करके बताना वीडियो कैसी लगी। और हाँ दोस्तों, अगर Instagram पे अभी तक फॉलो नहीं किया तो Instagram पे भी ज़रूर फॉलो कर लेना।